मेवात जिले के युवा समाज सेवियों ने गरीब बेटियों की शादी में दैनिक उपयोग में आने वाला सामान उपहार स्वरूप देने का बीड़ा उठाया है। खास बात तो है कि युवा समाज सेवियों ने धर्म मजहब की दीवार तोड़ते हुए यह पहल शुरू की है। युवा समाज सेवियों ने अभी तक करीब 35 जरूरतमंद परिवारों की कन्याओं की शादी में उपहार के रूप में जरूरत का सामान दिया और आज भी मौलाना साबिर मजाहिरी की अध्यक्षता में एक ऐसा ही जरूरतमंद बहन की शादी में उपहार दिया गया है। बता दें कि युवा समाज सेवी मौलाना साबिर, मुस्ताक तौसीफ, रामवतार सहित अन्य समाज सेवियों ने बताया कि सभी साथियों ने मिलकर ये पहल शुरू की है, जिससे सभी साथियों ने भाग लेकर उन लोगों को आईना दिखाने का काम किया है जो व्यर्थ शादी में पैसा खर्च करते हैं। यहाँ तक कि कुछ लोग अपनी क्षमता से अधिक पैसा खर्च करते हैं, जिन्हें बाद उन्हें पूरे जीवन कर्ज के बोझ के तले नीचे दबा रहना पड़ता है। उन्होंने बताया कि अभी तक सभी साथियों ने करीब 35 बहनों को गृहस्थ जीवन चलाने के लिए उपहार दिए गए थे। उन्होंने बताया कि इस पहल को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य मेवात में दहेज की लानत को खत्म कर सकें और वर्तमान में शादियों पर हो रही फिजूल खर्ची उच्च वर्ग व सामान्य वर्ग की शादी में सभी साथी बढ़ चढ़कर भाग लेंगे। साबिर मौलाना ने कहा कि सलाम पेश करता हूं उन सारे साथियों को जो हमारे इस काम में हिस्सा बनते हैं, चाहे कोई सौ रुपये देता हो या फिर कोई हज़ार देता हो, सबका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। बयां नहीं कर सकता कि उन बहनों ने और उन माँ ने सारे साथियों के लिए कितनी दुआएं मांगी होंगी। आप देख रहे हैं पुन्हाना से राजीव प्रजापति के साथ मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट।
तकरीबन हम तीस पैंतीस शादियों से ज़्यादा अभी तक ज़रूरत का सामान दिला चुके हैं और ये काम काफ़ी दिनों से चल रहा है। आज मैं सबसे ज़्यादा असल तो एक हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और दूसरी बात यह है कि आज ये भाई मुश्ताक हैं जो नई, इन्होंने कुछ दिन पहले दो गरीब बेटियों की शादी की ज़िम्मेदारी ली थी कि उनका जो भी ख़र्चा होगा, और आज उन्हीं दो बच्चियों में से एक बच्ची की शादी है, उसका पूरा ज़रूरत का सामान खाने से लेकर कपड़े की सिलाई वगैरह तक भी पूरी ज़िम्मेदारी भाई मुश्ताक ने ली है। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इनको इसका अच्छा बदला अता फ़रमाए। और आगे भी मैं लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि ज़रूरतमंदों के काम आने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि ये बात मैं आपके चैनल के माध्यम से बिल्कुल साफ़ कर दूँ, जहेज़ के ख़िलाफ़ हम शुरू ही दिन से हैं और आखिर वक्त तक रहेंगे। ये तो सिर्फ बहुत ज़रूरत का, जिनकी बच्चियों की उम्रें घरों में ढल रही हैं, जिसके बगैर कोई गुजारा ही नहीं है, हद कोशिश तक हम ये करते हैं कि उनको बहुत ज़रूरत का सामान दिलाकर और उनको दूसरे घर तक हम विदा करने की कोशिश कर रहे हैं। जहेज़ के ख़िलाफ़ हम पहले भी थे और आखिर वक्त तक हम जहेज़ के ख़िलाफ़ रहेंगे।
इस मामले में मैं पूरी इला, पूरे इलाका मेवात को और कुछ साथी गुड़गांव सबको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सारा साथी, चाहे कोई एक रुपये देता है चाहे कोई एक हज़ार रुपये देता है, मैं उन सब का बहुत बहुत शुक्रगुजार और पूरा सहयोग मिल रहा है। और बहुत सारे अलवर से भी साथी भाई ज़ुबैर हनीफ वगैरह हौसला बढ़ाते रहते हैं कि आप लगातार काम करते रहें, हम आपके साथ में हैं। एक भाई रमज़ान हसनपुर हैं, लगातार तो पूरा सहयोग मिल रहा है और इंशाअल्लाह आखिर वक्त तक हम ये काम जब तक अल्लाह ने भाई मुकद्दर में लिख रखा है इस तरह करते भी रहेंगे। जी हमारा ताल्लुक जमीयत उलामा से है। जमीयत उलामा शुरू से लेकर आज तक मज़लूम, मजबूर और ज़रूरतमंदों के साथ खड़ी रही है और आखिर वक्त तक खड़ी रहेगी। ये तो गरीब बच्चों की शादी का मामला है। आज हमारे साथ भादस के जमीयत उलामा के सदर भी साथ में हैं कारी ज़करिया साहब। ये तो और दूसरी बात ये कहीं कोई बीमार होता है उसके इलाज का मामला और कोई बहुत सी मरतबा लावारिश लाशें हॉस्पिटलों में मिल जाती हैं, उनको उनके घरों तक पहुंचाने की ज़िम्मेदारी। और अब जैसे लॉकडाउन चल रहा है, मुल्क इस वक्त बीमारी से लड़ाई लड़ रहा है, जहां कोई ज़रूरतमंद के बारे में पता चलता है उन तक राशन पहुंचाने की ज़िम्मेदारी ये अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत उलमा मेवात ने उठा रखी है और जमीयत उलमा गुड़गांव और मेवात इंशाअल्लाह आखिर वक्त तक ज़रूरतमंदों के काम आती रहेगी।
इस टाइम पुन्हाना में है जी। एक गरीब लड़की को ज़रूरत का सामान दिला रहे हैं जी, जिसका मैंने पूरा ज़िम्मा, शादी का खर्चा का पूरा ज़िम्मेदारी ली है जी अपनी तरफ से, लेके रोटी से, कपड़े से और सामान वगैरह से जी। नहीं, वो सूचना कुछ नहीं मिली जी। मैंने खुद ने गांव में मैसेज दिया कि कोई गांव में एक कोई लड़की हो जिसकी मैं शादी कर कर सकूं पूरे खर्चे से, तो गांव वालों ने बताया ये ज़रूरतमंद है, इसका खर्चा उठाओ आप। जी हम लगातार शादी कर रहे हैं जी। हमारा मौलाना साबिर मजाहिरी सदर है। हम लगातार बच्चियों को ज़रूरत का सामान दिला रहे हैं जी। अब तक लगभग तीस लड़कियों को हम सामान दिलवा चुके हैं जी। सबसे बड़े सुकून मिलता है जी मुझे जी, जब मैं किसी गरीब ज़रूरतमंद के काम आता हूँ जी, मुझे दिल में सबसे बड़ा सुकून मिलता है जी। इंशाअल्लाह लगातार करता रहूँगा जी, जब तक ज़िंदा हूँ ऐसे ही करता रहूँगा जी। गरीब गरीब बच्चियों को या कोई भी काम हो गरीबों का, उसके लिए आगे आता रहूँगा इंशाअल्लाह।